राम राम, जय श्री राम। Baba Sadgi के चैनल पर आप सभी मित्रों का हार्दिक अभिनंदन है। तीन सौ सैंतीस किलोमीटर की यात्रा कर 2000 मीटर की ऊंचाई पर पहुंच गया हूं, जहां पर हमारा गांव है सैणामानुर। नज़ारा देखिए। और इस मार्ग से मुझे प्रवेश करना है अपने गांव में, जो तकरीबन यहाँ से डेढ़ से ढाई किलोमीटर के बीच में पड़ेगा। ठंडा है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है। जो हम सोचते हैं वो सपना ही होता है, इसलिए खुद को भी शेखचिल्ली समझा हुआ है। गांव में प्रवेश करते ही पहली कामना पूर्ण हो जाएगी। सांस फूल गई है। तीन बैग हैं, तकरीबन 40 किलो वेट कैरी कर रहा हूँ और चढ़ाई पे चढ़ने की आदत नहीं है। सांस फूल गया। यहाँ पे एक ब्रेक लिया, क्योंकि यहाँ पे एक मंदिर यहाँ है और एक मंदिर ऊपर है, उसे हम कहते हैं देवी थान। ये तो स्टोर है, इसके साथ में है हमारा देवी थान। प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद लीजिए, लेकिन इसकी खूबसूरती को निहारने के लिए बहुत तकलीफ होती है। ये है हमारा पैतृक घर, ओल्ड फैशन। ना टीवी है ना फ्रिज है। जूते लेके अंदर नहीं जा सकता हूँ क्योंकि कोने में हमारा पवित्र मंदिर है। तो ये है हमारा पैतृक घर। यहाँ प्रवेश करने के बाद दूसरी कामना, दूसरा लक्ष्य शुरू हो चुका है। मस्तिष्क में एक विचार आया कि हमारे पूर्वज उस समय यहाँ पर कैसे रहे होंगे जब उन्हें एक टाइम का भोजन मिलता था और कई बार नहीं मिलता था। मेरे स्वर्गीय पिताजी बताते थे मुझे कि एक साल पजामा बनता था और दूसरे साल बनता था कुर्ता। उनकी पढ़ने की बहुत इच्छा थी, लेकिन स्वर्गीय दादाजी उन्हें पढ़ा नहीं पाए।
धीरे धीरे जो कुछ मुझे बताया है, जो कुछ मुझे याद है, आप तक बताऊंगा। तो यह है दूसरा लक्ष्य, एहसास करने आया हूँ अपने पूर्वजों की उस पीड़ा को जो उन्होंने उस समय झेली थी जब सुविधाएं नहीं थी। ये भी जानता हूँ कि जो कुछ उन्होंने तब बर्दाश्त किया था मुस्कुराते हुए, उसे आज रोकर भी बर्दाश्त नहीं कर पाऊँगा। एक रत्ती भी उस चीज़ को महसूस नहीं कर पाऊँगा, किंतु इच्छा है सो है, प्रयास करूँगा। किस तरीके से करूँगा वो आपको धीरे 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 आपको बताता चला जाऊँगा और आप समझ जाएंगे कि ये उसी ओर आगे बढ़ रहा है। क्या ज़रूरत थी मुझे यहाँ पे आने की? कोई ज़रूरत थी मुझे आने की यहाँ पे? नहीं थी, लेकिन इच्छा, इच्छा की। ऐसा लगता है जैसे पितरों ने मुझे आज्ञा दी, पर पौत्र पौत्र पुत्र आ जाओ, कुछ दिन हमारे साथ रहो। तो पहुंच गया हूं अपने पितरों के श्री चरणों में। तो अब जा रहा हूं शॉपिंग करने के लिए। तकरीबन छः किलोमीटर या सात किलोमीटर का आना जाना होगा। अच्छा है कि गांव के अंदर, खासकर और गांव की बात नहीं जानता हूं, जो हम जैसे गांव हैं उत्तराखंड के अंदर में, वहां पे ये ऑनलाइन की बीमारी नहीं लगी है, वरना हमारा फिटनेस लेवल कम हो जाएगा और बीमारियां हमें I love you बोलेंगी। दिखाएंगे नज़ारा, पीछे गांव है, बहुत कुछ कहना है। अगर एक ही बार में सब कुछ दिखा दूंगा तो आपका एक्साइटमेंट ख़त्म हो जाएगा। बने रहिए। सुनसान सड़क, कोई आगे नहीं कोई पीछे नहीं। शहरों में अगर सन्नाटा हो तो लूटपाट का खतरा, और यहाँ अगर मामू आ गए तो सीधा जान का खतरा। लेकिन माँ मानिला हमारी कुलदेवी, उनकी कृपा है, अभी तक हम इन खतरों से दो चार नहीं हुए हैं। और फिर हो ही है वही जो राम रची राखा। पेड़ अभी कुछ उदास से हैं क्योंकि मौसम बदल रहा है।
इस सन्नाटे को जंगल के झींगरों की आवाज़ चीर रही है, या फिर Baba Sadgi के कदमों की आहट और फूलती हुई सांसों की गड़गड़ाहट इस सन्नाटे को चीर रही है। सामने है मेन रोड और इसकी चढ़ाई खतरनाक है। धीरे धीरे करके ये सीधा पहुंचेगी सौ डिग्री पर। गणित में फेल हो जाता था, इसलिए स्कूल भी पास नहीं कर सका, लेकिन सट्टे बहुत सही लगते हैं। एक मोटर बाइक निकली अभी तक और इस जगह का नाम है चमखला। और सामने हमारे गुरुजी बैठे हुए हैं और ये हमारा पैरा जनरल स्टोर है। उधर में चक्की भी है, राशन की दुकान भी है, मल्टीपर्पज़ है। और हमें अगर पूजा पाठ करानी होती है तो हम गुरुजी को ही याद करते हैं। हमारी बिटिया है गुरुजी की पुत्री, इनका नाम है गीता पंत। आपने यूट्यूब में पहले भी इनका वीडियो देखा होगा। ये पाइन नीडल मास्टर हैं और अभी कुछ इन्होंने नया किया है, वो दिखाता हूँ। क्या आप बता सकते हैं कि ये दिए किस चीज़ के बने हुए हैं? सोचिए, आइडिया लगाइए कि ये खूबसूरत दिए किस मटेरियल से बने हुए हैं। जी, ये गऊ के गोबर से बने हैं। इन्हें जलाया, जला के देखा गया कि ये जलेंगे तो नहीं, तो ये इस प्रकार से, इस प्रकार से तो ये पत्थर का दिया भी काला हो जाता है, लेकिन ये दिया नहीं जला, सिर्फ तेल और बाती ही जली। तो ये है खूबसूरत दिए जो अभी एक नई कोशिश की जा रही है हमारी बिटिया के द्वारा। और ये है पाइन नीडल का की कारीगरी का खूबसूरत नमूना फ्लावर पॉट पिरूल के पत्तों से बनाया गया है और मुझे विश्वास है आपको ये बहुत अच्छा लगेगा। शॉपिंग करके आ गया। रास्ते में डॉक्टर साहब गाड़ी में आ रहे थे, लिफ्ट मिल गई और जल्दी घर पहुंच गया। पाँच किलो आटा, दो किलो आलू, एक किलो गोभी, एक किलो दाल, तीन लीटर सरसों का तेल, नहाने का साबुन, कपड़े धोने का साबुन। अभी चार पाँच दिन ऐसे ही रेल बनेगी। अब जा रहा हूँ पानी भरने के लिए।
बचपन में मिट्टी तेल, राशन और कोयले की लाइन में बहुत लगा। आज ज़िंदगी में पहली बार पानी की लाइन में लगा। और वहाँ पे चाची हैं, छोटा भाई है, चाची है, दादी जी हैं और छोटे भाई हैं।
ये दिन पोरफो आई।
एक डिब्बा यहाँ है और एक डिब्बा वहाँ है। और ऊपर आप मकान देख रहे हैं, वहाँ पर है पानी का नल का एक्सरसाइज। यहाँ पर पत्नी की याद आना स्वाभाविक है। घर में कहता था, बीवी एक गिलास पानी देना, बीवी एक कप काली चाय बना दो, बीवी दो रोटी और दे दो। तो साथ रह के हम एक दूसरे की अहमियत को नहीं जानते हैं। जब हम किसी कारणवश एक दूसरे से दूर रहते हो जाते हैं, तब हम एक दूसरे की अहमियत को समझते हैं। झाड़ू आ गई हैं, कमरे गंदे हैं, जाले लगे हुए हैं, सफाई अभियान चलेगा। ज़िंदगी के हर पल को बर्दाश्त करने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि कभी भी चांदी के चम्मच से खाना नहीं खाया। नौ साल की उम्र से मेहनत की है, इसलिए आज भी मजबूत हूँ। मेरे एक मित्र हैं श्री सत्यवीर सिंह, उन्होंने मुझसे कहा कि वीडियो छोटा बनाया करो, लोगों के पास समय नहीं है बड़े वीडियो देखने के लिए। और मैंने उनसे यही कहा, मित्र मैं भी यही चाहता हूँ, किंतु सबसे जो इम्पोर्टेंट होता है वो होता है विषय, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट की डिमांड होगी तो टाइम ज़्यादा लगेगा, डिमांड नहीं होगी तो छोटे में ही काम हो जाएगा। धन्यवाद। राधे राधे। जय श्री राम। जय देवभूमि उत्तराखंड। भारत माता की जय। जय हिंद।